Instagram reels kaise chalaye. फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम आपको Instagram reels चलाना सिखाने वाले हैं। फ्रेंड्स, वैसे तो आप Instagram reels चलाते ही हैं, लेकिन चलाने का सही तरीका क्या है वो हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। फ्रेंड्स, बहुत से लोग हैं जो Instagram पे काम करते हैं, चलाते हैं, लेकिन उसमें बहुत सारे फीचर्स होते हैं जिसके बारे में उनको नॉलेज नहीं होती है। चलाते तो हैं फिर भी नॉलेज नहीं होती है। तो आज की वीडियो देखने के बाद से आपको सारा कुछ नॉलेज हो जाएगा और फिर जब आप Reels बनाओगे ना तो यार कमाल की बनेगी। चलिए हम आपको सिखाते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स, आपको Instagram ऐप को अपने फ़ोन में ओपन कर लेना है। जैसे ही ओपन करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे फ्रेंड्स आपको करना क्या है, देखिए Reels को चलाने के लिए यहाँ पे आपको आना है, Reels वाले आइकन पे क्लिक करना। जैसे ही Reels वाले आइकन पे क्लिक करेंगे आपके सामने Reels video चलना शुरू हो जाएगी। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारी Reels video चल रही है, ठीक है। सो यहाँ पे फ्रेंड्स हम सबसे पहले सीख लेते हैं कि Reels video में अगर कोई चीज़ चल रहा है, ठीक है, यहाँ पे हमको सीखना है। ये पहला स्टेप है। Reels को हम वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को देखने के बाद से बहुत से लोग चाहते हैं कि मैं लाइक करूं, कमेंट करूं और शेयर करूं या अपनी स्टोरी में लगाऊं, बहुत सारा चीज़ होते हैं, या उस वीडियो के साथ हम अपना भी वीडियो बनाऊं। तो सबसे पहले ये सीखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं देखिए कोई एक वीडियो ले लेता हूँ। मान लीजिए ये वाला वीडियो है, ठीक है, और इस वीडियो के साथ मान लीजिए वीडियो हमको पसंद आ रहा है तो इस वीडियो को लाइक करने का तो आप सब सभी को पता है कि हाँ लाइक पे क्लिक कर देंगे तो लाइक हो जाएगा, अगर नहीं पसंद है तो फिर से क्लिक करेंगे अनलाइक हो जाएगा। तो मैं लाइक कर लिया। अब यहाँ पे दूसरे नंबर पे मिलता है कमेंट का बॉक्स। यहाँ पे हम कमेंट कर सकते हैं, अगर वीडियो पसंद है तो हम हार्ट बीट भी देख सक, दे सकते हैं या फिर हम यहाँ पे लिख सकते हैं ऑसम, ठीक है, यानी जैसा वीडियो उस तरीके का हम कमेंट भी कर सकते हैं। तो ये हमारा कमेंट हो जाएगा उस वीडियो पे, ठीक है। अब यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे तीर का आइकन टाइप का, इस पे क्लिक करेंगे तो ये अपने जो भी आपने जिसको भी फॉलो करके रखा है उनके पास ये वीडियो सेंड कर सकते हैं, भेज सकते हैं, या फिर इसे आप अपने स्टोरी में भी ऐड कर सकते हैं। जैसे add reel to your story, यानी इस Reels video को आप अपने स्टोरी में भी लगा सकते हो। जैसे इस पर क्लिक करोगे तो आपके Reels में ये चला जाएगा, स्टोरी में, सॉरी स्टोरी में आ जाएगा। अब यहाँ से अपनी स्टोरी में सिंपल इसे शेयर कर देंगे तो स्टोरी में भी लग जाएगा। यहाँ पे शेयर पे क्लिक कर देंगे तो स्टोरी में लग जाएगा, ठीक है। तो मैं इसे बैक कर लेता हूँ। और यहाँ पे अगर आप चाहते हैं अपने फ्रेंड्स को भेजना तो यहाँ पे सिंपल क्लिक कर देंगे तो ये Reels उनके पास चला जाएगा और डन पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। अब उसके नीचे हमको थ्री डॉट दिखता है, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन मिलता है। हमने तो बस अपने जो भी Instagram पे फॉलोअर्स फॉलोइंग किए थे हमने तो उनको सेंड किया, ठीक है। अगर हम चाहते हैं कि अपने व्हाट्सएप के थ्रू, ट्विटर, फेसबुक के थ्रू हम अपने दोस्तों को भेजें इस Reels video को, तो यहाँ पे शेयर पे क्लिक करेंगे। अब हमारे सामने वो सारे ऐप आ जाएंगे जिसके थ्रू हम भेज सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से हम जिस माध्यम से भेजना चाहते हैं उसको हम सेलेक्ट कर लेंगे और सिंपल यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे तो ओपन हो जाएगा और यहाँ से शेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ से कैंसिल कर देता हूँ इसे। फिर से थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अगर लिंक को कॉपी करना चाहते हो तो यहाँ से इस वीडियो का लिंक को यहाँ पे क्लिक करोगे, लिंक लिखा हुआ इस पर क्लिक कर दोगे तो लिंक कॉपी हो जाएगा। देखिए यहाँ पे लिंक कॉपी तो लिखा हुआ आ गया, ठीक है। थ्री डॉट पे फिर से क्लिक करेंगे। अगर इस वीडियो को आप सेव करना चाहते हो तो यहाँ पे सेव पे क्लिक करोगे तो ये वीडियो आप अपने Instagram में सेव करके रख पाओगे। इसे फिर से मतलब दोबारा देख सकते हो बाद में भी, ठीक है। फिर थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे अगर इस ड्यूट इस वीडियो के साथ अपना भी वीडियो ड्यूट वीडियो बनाना चाहते हो तो रिमिक्स ओरिजिनल रील पे क्लिक करना है और आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे भी तो ओरिजिनल वीडियो के साथ आपको क्लिक करना है और ये वीडियो आ जाएगा। अब यहाँ पे आप ड्यूट वीडियो भी बना सकते हो, ठीक है। बनाने के बाद इसे शेयर कर सकते हो, ठीक है। तो मैं यहाँ से इसे कैंसिल कर देता हूँ। अब यहाँ पे मान लीजिए इस वीडियो का जो गाना है जिसे चल रहा है, देख सकते हैं गाना है और पसंद आ गया गाना, और इस गाने के साथ मैं अपना खुद का वीडियो बनाना चाहता हूँ तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। नीचे ये जो गाना का साउंड था ना, यहाँ पे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये गाना आ जाएगा। यूज ऑडियो पे क्लिक कर देंगे, अब ये गाना यहाँ पे आ जाएगा। अब इसके साथ हम अपनी वीडियो बना के अपलोड कर सकते हैं Instagram पे, ठीक है। तो इसे मैं कैंसिल कर देता हूँ। अब फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए जो Reels video है तो सा हमने यहाँ पे सीख लिया। अब यहाँ पे अगर इनको फॉलो करना चाहिए तो यहाँ पे फॉलो कर सकते हैं, तो सभी को पता है। अगर नहीं पसंद है तो अनफॉलो भी कर सकते हैं, तो ये आपकी मर्जी है। अगर वीडियो यहाँ पे बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे अब आपको क्लिक करना है ऊपर की तरफ, देखिए कैमरा का आइकन दिखेगा, इस पर क्लिक करना है। अब आपका कैमरा ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे Reels को चलाना तो सभी को पता है कि हाँ कैसे बनाते हैं, लेकिन यहाँ पे अब ध्यान से देखिएगा जो भी टूल्स है ना उसका यूज कब कहाँ कैसे करना वो बताने वाला हूँ। सबसे पहले तो यहाँ पे आपको सजेस्ट ऑडियो किया जा रहा है, जो मैंने वीडियो Reels देखा प्रेजेंट में उसी का ऑडियो यहाँ पे सजेस्ट किया जा रहा है। अगर आप चाहते हैं कि इस ऑडियो पे हम वीडियो बनाएं तो यहाँ पे अप्लाई पे यानी क्लिक कर देंगे तो ये ऑडियो आ जाएगा, डन पे क्लिक कर देंगे तो ये लग जाएगा, ठीक है। तो मैं नहीं चाहता कि इसको लगाऊं तो इस पर क्लिक करेंगे और इसे डिलीट कर देंगे। यहाँ से मैं अपने पसंद का सर्च करके लगाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले ये जो ऑप्शन है म्यूजिक लगाने का है, तो इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे बहुत सारा गाना दिख जाता है। अगर इसमें से कोई भी गाना आपको पसंद है तो सेलेक्ट कर सकते हैं, या फिर आपको यहाँ पे सर्च म्यूजिक का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे सर्च करके भी आप गाना को लगा सकते हैं, ठीक है। कोई भी गाना लगा सकते हैं, लगाने के बाद ये गाना आ जाएगा। दूसरा ऑप्शन मिलता है आपको फिल्टर का, फिल्टर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बहुत सारा फिल्टर आपको देखने को मिलता है, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि अपने पसंद का कोई फिल्टर सर्च करके लगाएं तो यहाँ पे सर्च का आइकन मिलता है, सर्च पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए फॉग, मैंने सर्च किया और ये फॉग से रिलेटेड फिल्टर्स आ गए, यहाँ पे हम लगा सकते हैं, देख सकते हैं फॉग वाला फिल्टर आ गया, लगा सकते हैं, वीडियो पे क्लिक करें लग जाएगा, ठीक है।
अब यहाँ पे फिल्टर पे फिर से क्लिक किया, ठीक है। तो यहाँ पे और भी बहुत सारा हम सर्च कर सकते हैं, ठीक है। तो जो आपको पसंद है वो सर्च करके लगा लेना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे देखिए फिल्टर पे क्लिक किया, उसके बाद से यहाँ पे आते हैं नीचे, ये जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे ना तो हमारे सामने देखिए किस तरीके का इंटरफेस आएगा। जैसे क्लिक किया तो देख सकते हैं कुछ इस तरीके का। अब यहाँ पे हम अपनी वीडियो पे अगर कुछ स्टिकर्स लगाना चाहते हैं, कुछ मतलब अच्छा वाला, तो यहाँ पे बहुत सारा हमको स्टिकर्स दिख जाता है, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारा दिख जाता है। इसमें से अगर आपको कोई पसंद है तो आप उस पर क्लिक कर सकते हैं और अपने वीडियो में इसे लगा सकते हैं छोटा बड़ा करके, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए मैं इसे छोटा कर लिया इतना पे और इसको यहाँ पे लगाना चाहता हूँ तो लगा सकते हैं। तो अगर नहीं पसंद है तो इसे ड्रॉ करके यहाँ पे लाना है खींच के और इसे डिलीट कर देना। अब दूसरा यहाँ पे चौथा जो ऑप्शन है वो है वीडियो की लेंथ की। यहाँ पे हम अपने वीडियो को कितने सेकंड का बनाना चाहते हैं वो यहाँ से हम सेलेक्ट करते हैं। जैसे कि 15 सेकंड, 30 सेकंड, 60 सेकंड, 90 सेकंड तक की हम वीडियो यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लेना है कि आपको अपनी वीडियो कितना सेकंड का बनाना है, ठीक है। अब यहाँ पे सेलेक्ट कर लेने के बाद से उसके नीचे आपको आना है, वन इंटू लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे तो ये ऑप्शन का यूज हम तब करते हैं जब हम अपनी वीडियो को फास्ट मोशन या स्लो मोशन बनाना चाहते हैं, ठीक है। तो इसका यूज हम तब करते हैं। तो यहाँ पे देखिए अगर यहाँ पे वन लिखा हुआ है, वन के ऊपर हम जाएंगे, फाइव थ्री पे जाएंगे तो ये स्लो मोशन की तरफ चले जाएंगे, ठीक है। अगर वन के नीचे आएंगे, वन टू थ्री इसके नीचे आएंगे तो ये फास्ट मोशन की ओर चला जाएगा, ठीक है। तो नीचे आएंगे तो फास्ट मोशन में वीडियो बनेगा, ऊपर जाएंगे तो स्लो मोशन में वीडियो बनेगा। मतलब इस तरीके से होता है। ऊपर नीचे करके आपको देख लेना है स्लो मोशन बनाना है या फास्ट मोशन बनाना है, ठीक है। तो नीचे सॉरी नीचे आएंगे तो फास्ट मोशन हो जाएगा, ऊपर जाएंगे तो स्लो मोशन हो जाएगा, ठीक है। ये आपको सेलेक्ट कर लेना। अब यहाँ पे फ्रेंड्स इसका जो यूज है ना, ये आप ज़्यादातर यूज इसको, जैसे मान लीजिए आप अपना वीडियो को अपने ही फेस को दो पार्ट में रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो यहाँ इसका यूज कर सकते हैं। जैसे कि एक वीडियो मैंने यहाँ पे रिकॉर्ड कर लिया, देखिए मैं दिखा रहा हूँ फ्रंट कैमरा करके। मान लीजिए ये वीडियो मैंने एक इस पे करके दो पार्ट हो गया ना, एक ज़्यादा डार्क है ब्लैक, एक हल्का सा है, तो यहाँ पे रिकॉर्ड कर लिया कुछ इस तरीके से। रिकॉर्ड करने के बाद से स्टॉप कर लिया। जैसे स्टॉप करेंगे तो हमारे सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे अब मैं उसी पोजीशन पे रहेंगे और फिर दोबारा से क्लिक करेंगे और कुछ और बोलेंगे, हेलो गाइज हेलो गाइज। देखिए अब दोनों फोटो अलग अलग, मतलब एक ही आदमी का दोनों फेस अलग अलग दिख रहा है, ठीक है। एक में कुछ और ही रिएक्शन कर रहे हैं, एक में कुछ और ही कर रहे हैं, ठीक है। तो इसका यूज आप इस तरीके से कर सकते हैं। ओके कर देंगे तो आपका ये वीडियो बन जाएगा, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे प्रोसेसिंग हो रहा है, ठीक है। देखिए नेक्स्ट किया तो हमारा वीडियो कुछ इस तरीके से बन के आ चुका है। तो मैं इसे डिलीट कर देता हूँ। एडिट क्लिप पे क्लिक करेंगे और इस वीडियो पे सेलेक्ट करेंगे, सॉरी वीडियो पे आ, वीडियो पे क्लिक किया और डिलीट पे क्लिक कर दिया, डिस्कार्ड, डिलीट हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे बैक कैमरा कर लेता हूँ। अब यहाँ पे हमको ऑप्शन मिलता है टाइमर। ये टाइमर है, आपको पता है, ये काउंट डाउन, जो काउंटडाउन होता है ना फ्रेंड्स, तो हम मान लीजिए हम अकेले अपने अकेले वीडियो को शूट करना चाहते हैं और कोई मोबाइल पकड़ने वाला नहीं, तो मैं मोबाइल को कहीं रख दूंगा और उससे दूर जाना पड़ेगा, तो फिर से अगर क्लिक करेंगे तो स्टार्टिंग हो जाता है, मतलब गाना चलने लगता है, तो फिर वीडियो ख़राब हो जाती है। तो इसका यूज हम तब करते हैं जब हम अकेले होते हैं और वीडियो कहीं फ़ोन को रख के दूर जाना पड़ता है, तो इसके लिए हम सेट कर लेते हैं तीन सेकेंड का, ताकि दूर जाके तुरंत वो हमारा स्टार्टिंग हो जाए लिपसिंग, ठीक है। तो टाइमर सेट कर लेना है, यहाँ से सेट टाइमर पर क्लिक करेंगे तो ये सेट हो जाएगा। अब यहाँ पे तीर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं गेस्टर कंट्रोल क्लोज। अब यहाँ पे गेस्टर कंट्रोल पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद से देखिए जैसे टाइमर पे हमने तीन सेकंड का काउंटडाउन लगाया था ताकि हम दूर जाके अपनी वीडियो को शूट कर लें, तो यहाँ पे टाइमर यानी क्लिक करके ही जाएंगे तो स्टार्टिंग हो जाएगा वन या थ्री टू वन ऐसे करके आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमको टाइमर सेट नहीं करना पड़ेगा, बस गेस्टर कंट्रोल पे लगा देंगे ना, तो जब हम अपनी फ़ोन से दूर जाएंगे तो यहाँ पे गेस्टर वाला सेट पे क्लिक किए होंगे तो बस हैंड इस तरीके से करेंगे ना, तो हमारा ये जो कैमरा है ना कम डाउन स्टार्ट हो जाएगा और रिकॉर्डिंग होना स्टार्ट होगा। बहुत ही औसम वाला ये फीचर्स है, इसका यूज करके आप अपनी टाइम मतलब बचा सकते हैं, आपको बार बार अपने फ़ोन के पास नहीं जाना पड़ेगा, ठीक है। और आपकी वीडियो रिकॉर्ड हो जाएगी, फिर आप नेक्स्ट करके जो करना चाहें, सेव करना चाहें, शेयर करना चाहें कर सकते हैं। तो मैं इसे डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। अब उसके नीचे आएंगे तो यहाँ पे क्लोज का ऑप्शन है, क्लोज पे क्लिक करेंगे, ठीक है, तो ये क्लोज हो जाएगा, बंद हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये तो रहा ये फीचर्स, ठीक है। अब नीचे आपको फिल्टर का ये ऑप्शन मिल जाता है, अगर यहाँ पे कोई भी फिल्टर आप लगाना चाहते हैं वो फिल्टर लगा सकते हैं, ठीक है। तो मैं इसे बैक करता हूँ। अब उसके नीचे आपको यहाँ पे देखिए, अगर आप फ़ोटो से अगर कोई ऑलरेडी अपने वीडियो बना के अपनी गैलरी में रखे हैं तो यहाँ पे क्लिक करेंगे कॉर्नर पे, तो अपनी वीडियो को सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर फ़ोटो को सेलेक्ट करके Reels video बना सकते हैं, ठीक है। तो जो भी बनाना है तो यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। जैसे मान लीजिए हम फ़ोटो से बनाना चाहते हैं या फिर वीडियो से, जो भी है आपको सेलेक्ट कर लेना है। सिंपल ऐड पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे नेक्स्ट कर देंगे तो ये आ जाएगा। अब यहाँ से हम इसमें गाना, टेक्स्ट जो भी लिखना चाहें हम यहाँ से लिख सकते हैं। जैसे कि यहाँ से गाना लगा सकते हैं हम अपनी वीडियो पे, ठीक है, फ़ोटो पे। और यहाँ से जो भी लिखना चाहते हैं हम अपने फ़ोटो के ऊपर टेक्स्ट पे, तो यहाँ से हम लिख सकते हैं इस पे क्लिक करके। और यहाँ से हमको बहुत सारा इंटरफेस मिलता है, जी I F file हम यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, वो ये जो ये वो होता है इमोजी वो लगा सकते हैं। और यहाँ पे हम बहुत सारा टैटू कार्टून टाइप का लगा सकते हैं, स्टिकर्स लगा सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे ड्रॉ करने का ऑप्शन मिलता है जिससे हम ड्रॉ कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। इस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं, बहुत सारा ब्रश मिलता है, हम ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। अगर नहीं पसंद है तो यहाँ से अंडू कर देंगे, ठीक है, ओके कर देंगे। अब यहाँ पे इस अगर मान लीजिए आपने रील बना लिया और उसको सेव करना चाहते हो तो यहाँ पे सेव पे क्लिक करेंगे और सेव कर देंगे तो ये आपकी गैलरी में सेव्ड हो जाएगा, ठीक है। सिंपल बन जाने के बाद से नेक्स्ट करना होता है। वीडियो मान लीजिए आपने बना लिया और यहाँ पे राइट कैप्शन पे जाना है। अब यहाँ पे आपको जो भी आपका गाना लगा रखे है उसका टाइटल लिख देना। जैसे मान लीजिए मैंने दिल फिल्म का गाना लगाया, वैसे मान लीजिए लगाया है तो मैंने लिख दिया दिल, ठीक है, बस दिल लिख दिया। और लिखने के बाद से यहाँ पे हैशटैग लगा लेंगे, ठीक है, जैसे कि हैशटैग हो गया ये लव, मैंने हैशटैग लगा लिया, ठीक है। और बहुत सारा हैशटैग लगा लेंगे, कम से कम चार पांच लगा लेंगे। और यहाँ से देखिए किसी को टैग करना चाहते हैं तो टैग पीपल पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे प्लस पे क्लिक करेंगे और जिनको भी टैग करना चाहते हैं उनका नाम टाइप कर लेंगे, ठीक है, और उनको टैग कर लेंगे, ठीक है, ओके कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ से टॉपिक्स पे क्लिक करेंगे और टॉपिक्स पे क्लिक करने के बाद से देखिए यहाँ पे हम अपनी टॉपिक सेलेक्ट कर लेंगे, जिस भी कैटेगरी से रिलेटेड हमारा वीडियो बनने वाला है वो सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने सेलेक्ट कर लिया और सेलेक्ट करने के बाद से डन कर देंगे, ठीक है। और यहाँ पे सिंपल आपको कुछ नहीं करना, सिंपल शेयर पे क्लिक कर देना, ठीक है। जैसे ही शेयर पे क्लिक कर देंगे आपका Reels video यहाँ पे भी अपलोड हो जाता है, ठीक है। तो ऐसे आपको Reels चलाना होता है फ्रेंड, ठीक है। कैमरा पे क्लिक करना है, यहाँ पे जो भी टूल्स है मैंने सारा कुछ आपको बता दिया कैसे आपको Instagram reels जो है ना, यानी Reels को कैसे चलाना है वो आपने समझ गए होंगे, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद है। वीडियो पसंद है फ्रेंड तो लाइक करना, शेयर करना, एक प्यारा सा कमेंट करना। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल प्रेस कर लेना। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।